जिनको देश बेचना है वो भाजपा के साथ जाएं और जिनको देश बचाना है उनको कॉंग्रेस के साथ आना परेगा और मैं एक राजनितिक पार्टी के तौर पे यह आहवा नहीं कर रहा हूँ आजादी का आंदोलन जिस पार्टी ने लीड किया है आजादी के आंदोलन की जो विरासत है उस विरासत के आधार पे जो संभिधान की रचना हुई है और उस मंत्री मंडल की खासियत देखिए पंडित जवाहलाल नहरू देश के पहले पढ़ान मंत्री हैं वो इतने सही सुनू थे कि उसी मंत्री मंडल में डक्टर बाबा साब भीमरा अंबेदकर भी थे और स्यमा प्रसाद मुखर जी भी थे और आज एक आदमी बड़वोले पंड में खरीदे हुए मीडिया के सामने खड़ा होकर के कहता है कि आज की परिस्थिती होती तो संबिधान नहीं लिखा जा सकता है आज की परिस्थिती होती तो जो लोग संबिधानिक बात करने वाले लोग हैं जो सही को सही और गलत को गलत कहने वाले लोग हैं आप U.A.P.A. लगा करके उनको जेलों में भर दिये होते आपको सुक्रगुजार होना चाहिए इस देश के आजादी के आंदोलन का आपको सुक्रगुजार होना चाहिए इस देश के संविधान का कि आप कहते हैं चलिए हम मान लेते हैं आप कहते हैं कि हमने चाई बेची हलाकि हम आपको रेलवे बेचते हुए देख रहे हैं अगर एक चाई बेचने वाला का बच्चा देश का प्रधान मंत्री बन पाया है तो ये वो बिरासत है जिस बिरासत को सेलिबरेट करने के लिए आज हम यहाँ ही कठा हुए हैं ये वो दोस्ती है जिस दोस्ती को हम कहते हैं रामाराश बहुत सारे लोग आवाज उठाने के जुर्म में गलत तरीके से जेलों में बंद करके रखे गया हैं अगर मैं बाहर हूँ तो मैं आप तमाम लोगों के बीच घूम करके एक जो मोटी मोटी बात कहना चाहता हूँ कॉंग्रेस पार्टी इस देश के लिए क्या बुरा की क्या अच्छा की ये आप जानते हैं हमारा देश बड़ा गजब का है हर कोई हर कोई हर चौक चौराहे पे आपको क्रिकेट का और कॉंग्रेस का एक्सपर्ट मिल जाएगा किर्केट और कॉंग्रेस दो ऐसी चीज है इस देश में जिस पर बातचीत करने के लिए इतिहास जानने की जरूरत नहीं होती है कोई भी कुछ भी बोलता है जब मैं 28 सितंबर को अपने साथियों के साथ कॉंग्रेस पार्टी जॉइन किया तो मेरे बहुत सारे दोस्तों ने मुझे कॉल किया और उसमें से एक दोस्त की बातचीत मुझे आज भी याद है उसने कहा और क्या डील हुआ है यही भाशा थी सुन करके बुड़ा लगा लेकिन मुझे लगा कि कई बार बुरी चीजों को हस करके टाल देना चाहिए वो उधर से बोला क्या डील हुआ हमने कहा मंगल यान जाने का प्रयास कर रहा है बहुत जल्द मंगल गरह पे एपार्टमेंट बनने वाला है राहुल गांदी हमको डुपलेक्स फ्लेट उसमें देने वाले हैं कम से कम मुझ जैसे लोगों को और आज की जो कॉंग्रेस पार्टी है उसको इस नजड़िये से मैं आपसे आगरह करता हूँ देखना बंद कर दीजिए आज के समय में कॉंग्रेस पार्टी की उस कॉंग्रेस पार्टी की हमको जरूरत है जिसकी बिरासत राजेंद प्रसाद और मुलाना मज्रूल हक की बिरासत है हमको उस कॉंग्रेस पार्टी की जरूरत है जो गांधी की वो बात बैसनब जनते तेने कहिए पीड पढ़ाई जाने रहे जहां कड़ुना नहीं हो दया नहीं हो प्रेम नहीं हो जिसमें दूसरों के दर्द से हम दुखी ना हो वो क्या होगा आज भगवान का नाम लेकर के धरम का नाम लेकर के जब इनसानों का खून बहाया जाता है तो मुझे सबसे ज़्यादा दुख होता है और ये मेरी जिम्मेवारी है अगर मेरा नाम कनहिया है तो ये मेरी जिम्मेवारी है और खुले मन से मैं आप तमाम लोगों को कहने के लिए आया हूँ छोटा, बरा, नुकर, चौक, चौरहा, बरी, रैलिया हर आंदोलन और हर संघर्ष से हमने ये संकल्प लिया है कि अगर देश को बचाने के लिए मुल्क को बचाने के लिए इस देश की संभिधान और उस आजादी की विरासत को बचाने के लिए संघर्ष करना परेगा मुस्कुराते हुए हसते हुए संघर्ष को स्विकार करेंगे इस लड़ाई को लड़ेंगे यह हमारा संकल्प है हम बस आप से उस नजरिये को बदलने का आग्रह कर रहे हैं जिस नजरिये की बाचीत हमारे सकील अहमत खान सहब ने की कि आजादी यूही नहीं मिलती है आजादी लीज पे नहीं है आजादी भीक में नहीं है भीक में पुरसकार मिलता है आजादी नहीं मिलती है चापलूसी करने से पद मिलता है अधिकार नहीं मिलता है सोच करके मुझे बताईए ये इतनी आसान बात है कि मंदिर में जाने वाला मस्जिद में जाने वाला तिलक लगाने वाला टोपी पहनने वाला दोनों का भोट बड़ावर होगा फोर्चुनर पर चहनने वाला साइकिल पर घूमने वाला दोनों का भोट बड़ावर होगा महल में रहने वाला जोपरियों में रहने वाला फुटपाथ पे सोने वाला डनलप गदा पे लुटने वाला दोनों का भुट बढ़ावर होगा ये इतनी आसान बात नहीं है लेकिन मुश्किल ये है कि आज इस मॉबाइल के दौर में इनसानों को भी डेटा बना दिया गया है लोग फेस्बुक पोस्ट करते हैं और ये गिनते हैं कि कितना लाइक हुआ है इनसान नहीं गिन रहे हैं नमबर गिन रहे हैं हम नमबर नहीं हैं हम इनसान हैं और ये जो आज हमको नमबर बनाने की कोशिस की जा रही है 85%, 15% ये नमबर है और उस नमबर बनाने का जो साजिस है उसका जो खत्रा है उसको हमको समझना चाहिए कि कोरोना में जब लोग मर रहे थे तो सरकार नमबर गिन रही थी ये नहीं कह रही थी कि घर में अगर एक कमाने वाला है उसको कोरोना हो गया है उसकी कोरोना से मौत हो गई है तो पूरा का पूरा परिवार बिलख रहा है वो एक नमबर नहीं है उस इंसान के भीतर भावनाएं है उस इंसान का वजूद है उस इंसान का इतिहास है उस इंसान की विरासत है उस इंसान की पहचान है वो एक नंबर नहीं है भोटों के इस खेलने नोटों के इस खेलने सिर्फ इंसानों को इंसानों से जुदा नहीं किया है उनको नंबर बना दिया गया है हमको नंबर नहीं होना है हमको नागरिक होना है देश जब 1947 में लिया था कि इस भूभाग पर रहने वाला हर इंसान चाहे हिंदू हो या मुसल्मान वो इस दियस का नागरिक्ठा है और रहेगा इस बात पर सहमती हुई थी हमने जो संबिधान स्विकार किया संबिधान सभा ने जो संबिधान तयार की उसमें सब को बरावरी का अधिकार दिया गया सब के भोट बरावर किये गए महिला पुरुष के भोट बरावर किये गए आप सब इस बात को जानते हैं आज भी आपके और हमारे घरों में महिलाओं के अधिकार बरावर नहीं हुए है लेकिन संबिधान ने महिलाओं के अधिकार बरावर करके रख दिया ऐसा नहीं है कि मेरा भोट एक है और मेरी माता जी का भोट आधा है उनका भोट भी एक है ऐसा नहीं है कि मेरा भाईया का भोट एक है और मेरी दीदी का भोट आधा है ऐसा नहीं है तो मैं कह रहा था कि चाप लूसी से पद मिलता है संघर्ष से अधिकार मिलता है किसी भी सूरत में हमको संघर्ष नहीं भूलना है और ये जो आज हमको मिला है ये हमको लोगों की कुरवानियों के बदौलत मिला है जब मैं स्कूल में पढ़ता था तो एक कहानी पढ़ा करता था परोपकारी ब्रिक्च परोपकारी ब्रिक्च की कहानी ये है कि एक बहुत ही बुजुर्ग इंसान एक आम का पेर लगा रहा था तो एक नौजवान आदमी उससे पूछता है करे साहब क्यूं पेर लगा रहे हैं आप तो मर जाएंगे इसका फल भी नहीं खा पाएंगे तो इस बुजुर्ग इंसान ने उस नौजवान को जवाब दिया बेटा मेरे बाप दादों ने जो पेर लगाये थे उसका फल मैं खाया मैं ये पेर अपनी आने वाली पीड़ी के लिए लगा रहा हूँ सवाल जब हम उठा रहे हैं कि आजादी के आंदोलन में जिन लोगों ने हिस्सा लिया जिस विरासत को बचाने की कोशिस की गई जिन अधिकारों को सुरक्षित किया गया उस अधिकारों को बचाना इसलिए जरूरी है कि उसका फाइदा जो हमको मिला है हमारी आने वाली सुनिश्चित कर सकें यह जिम्मेवारी आज हमारे कंधे पे है बरना यह सवाल आने वाली पीड़ी पूछेगी कि सिर्फ कारवान लूटने वाला जिम्मेवार नहीं होता है कारवान लुटाने वाला भी जिम्मेवार होता है और जब कारवान लुट रहा था तो आप क्या कर रहे थे और मैं अपनी एक नादानी अपनी एक बच्पना आपसे साजा करता हूँ जब मैं स्कूल में पढ़ता था उस वक्त दूर दर्शन था पूरे गाउं में गिंती के पूरे महले में दो टीवी हुआ करते थे और उस कीवी पे दो पार को धाई तीन बजे एक सीडियल आया करता था उस सीडियल का नाम था यूग जिसके टाइटल सॉंग में कहता था यूग बदला बदला हिंदुस्तान जब वो सीडियल में देखता था एक दिन बरे भूले पन से मैंने अपनी दादी को पूछा कि दादी जब गांधी जी देश के लिए लड रहे थे तो दादा जी क्या कर रहे थे और वो सवाल मुझे आज तक याद है और मैं उस सवाल को याद करके ये सोचता हूँ कि कल को आपकी नसले मी पूछेगी कि जब देश लुट रहा था तो हमारे घर वाले क्या कर रहे थे आपको ये तै करना है जिनको देश बेचना है वो भाजपा के साथ जाएं और जिनको देश बचाना है उनको कॉंग्रेस के साथ आना परेगा और मैं एक राजनितिक पार्टी के तौर पे यह अहवा नहीं कर रहा हूँ आजादी का आनदोलन जिस पार्टी ने लीड किया है आजादी के आनदोलन की जो विरासत है उस विरासत के आधार पे जो संबिधान की रचना हुई है और उस मंत्री मंडल की खासियत देखिए पंडित जवाहालाल नहरू देश के पहले प्रधान मंत्री है वो इतने सही सुनू थे कि उसी मंत्री मंडल में डॉक्टर बाबा साथ भीमरा अंबेदकर भी थे और सियमा प्रसाद मुखर जी भी थे और आज एक आदमी बड़ोले पन में खरीदे हुए मीडिया के सामने खड़ा होकर के कहता है कि आज की परिस्थिती होती तो संबिधान नहीं लिखा जा सकता है आज की परिस्थिती होती तो जो लोग संबिधानिक बात करने वाले लोग हैं जो सही को सही और गलत को गलत कहने वाले लोग हैं आप U.A.P.A. लगा करके उनको जेलों में भर दिये होते आपको सुकर गुजार होना चाहिए इस देश के आजादी के आंदोलन का आपको सुकर गुजार होना चाहिए इस देश के संभिधान का कि आप कहते हैं चलिए हम मान लेते हैं आप कहते हैं कि हमने चाए बेची हलाकि हम आपको रेलवे बेचते हुए देख रहे हैं